Hello students, welcome to PVRstudy। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों एक्सरसाइज 8.1, 8.1 क्लास टेंथ की एनसीईआरटी mathematics। क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा। Question number seven eight nine ten eleven, seven eight nine ten eleven इसमें होगा, ठीक है। आइए चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, क्वेश्चन क्या कह रहा है स्क्रीन पे देखिए। कह रहा है यदि कॉट थीटा इक्वल सेवन अपान एट, यदि कॉट थीटा इक्वल सेवन अपान एट है तो ज्ञात कीजिए क्या, one plus sine theta into one minus sine theta upon one plus cos theta into one minus cos theta. ये हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो हम लिखेंगे दिया है, दिया क्या है भाई, दिया है कॉट थीटा इक्वल सेवन अपान एट, ये दिया है। हम सबको पता है छात्रों की जो कॉट थीटा है बाबू वो क्या है, वो कॉट थीटा जो है वो टेन थीटा का उल्टा होता है, अपोजिट होता है, होता है ना। और ये एक फार्मूला आपने देखा होगा लाल बटा कक्का, ये कहानी आप सबको पता है, जिसमें क्या होता है इन अपोजिट वालों के लिए उल्टा लागू होता है ना ये। लेकिन हम पहले टेन का ही निकाल लेते हैं, चलो सीधा सीधा। तो टेन के लिए हमारा यल अपान ए हो जाएगा, यानी टेन के लिए हमारा लंब बटे आधार हो जाएगा। क्यों भैया, यही होगा ना बाबू, टेन के लिए क्या होगा, लंब बटे आधार होगा, किसका, टेन का। तो टेन का उल्टा ये होता है ये, तो इसका क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब। क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब, मतलब बेस अपान परपेंडिकुलर, ठीक है। क्या हो जाएगा, बेस अपान परपेंडिकुलर। समझ में आया? यानी हमें क्या दिया है, एक समकोण त्रिभुज दिया है जिसका बेस और, और क्या दिया है, परपेंडिकुलर दिया है। चलो ठीक है, कर लेते हैं। इसमें एक चीज अच्छी है कि इसमें थीटा दिया है, कोई भी कोण एबीसी कहाँ लिखना है क्या लिखना है ऐसा कुछ नहीं दिया है, ठीक है। तो हम इनके नाम कहीं भी अपने अनुसार स्वतंत्र रूप से लिख सकते हैं। थीटा की बात कर रहा था, मान लो मैंने माना कि थीटा ये है, मैंने सी पर कोण को मान लिया, ठीक है। तो साथियों इसके सामने की भुजा लंब होगी, क्या होगी बाबू, लंब होगी। तो यानी लंब इसमें भी है, यानी आठ। नीचे का क्या होगा, आधार होगा, आधार मतलब सेवन, ये हमें दिया है। अब जो ये पूछ रहा है sine one plus sine one minus sine upon one plus cos और वन माइनस कॉस, तो पहले हमें साइन थीटा और कॉस थीटा का मान मालूम होना चाहिए, तभी तो इसमें रखेंगे ना। बोलो, एक कॉट स्क्वायर थीटा का पूछा था तो कॉट स्क्वायर थीटा तो निकाल लेंगे आसानी से, लेकिन पहले वाले के लिए पहले हम साइन और कॉस का मान निकालेंगे, और साइन और कॉस का मान तभी आएगा जब इस त्रिभुज के तीनों भुजाएं मालूम होंगी। क्यों, सही बोल रहा हूँ ना? तो भाई चलो पाइथागोरस प्रमेय से लिखो बाबू, इसमें क्या लिखोगे, पाइथागोरस प्रमेय से।
पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए, आधार का कर्ण का स्क्वायर पहले होगा ना, यानी ए सी का स्क्वायर इक्वल ए बी का स्क्वायर और धन बी सी का होल स्क्वायर। ए सी का स्क्वायर हमें नहीं दिया है, इसको ऐसे लिख देंगे। ए बी का स्क्वायर मतलब आठ का स्क्वायर, धन बी सी का स्क्वायर मतलब सात का स्क्वायर। तो भाई ये चौंसठ हो जाएगा बाबू, ये उनचास हो जाएगा। ये तुम सबको पता है, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। इन दोनों को हम जोड़ेंगे, जोड़ लो भाई, नौ छः पंद्रह और पाँच चार नौ एक कितना हो जाएगा, दस। अजीब टाइप का आएगा, एक सौ तेरह आएगा ना, एक सौ तेरह, यानी ए सी बराबर कितना आएगा, under root one one three, ये आपको मिलेगा under root one one three. ठीक है, क्वेश्चन हटा दीजिए, दिखेगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हमें सब मिल गया। अब हम क्या करेंगे भाई, हम निकालेंगे बाबू साइन थीटा का मान और कॉस थीटा का मान। जब ये मान आ जाएगा तो हम मुख्य क्वेश्चन में ले जाके रख देंगे और हमारा फाइनल में सारा जो मान है वो मिल जाएगा। ठीक है, तो लिखिए साइन थीटा बराबर क्या लिखोगे, थीटा बराबर सूत्र होता है लंब बटे कर्ण। क्या होता भैया, लंब बटे कर्ण, यानी लंब का मतलब परपेंडिकुलर, कर्ण का मतलब हाइपोटेनियस। हाँ, तो इसमें लंब क्या है, अगर हम कोण को थीटा लेते हैं तो लंब क्या है बाबू, लंब इसके सामने यानी आठ और कर्ण क्या अंडर रूट तेरह, ये हो जाएगा आठ बटे अंडर रूट थर्टीन, हम्म वन वन थर्टीन। उसी तरह से कॉस थीटा में अगर आगे बढ़ेंगे तो लाल बटा कक्का के अकॉर्डिंग ये हो जाएगा आधार बटे कर्ण, आधार यानी बेस, कर्ण का मतलब हाइपोटेनियस। तो भाई बेस क्या है, इसके सामने का भुजा ये क्या है, परपेंडिकुलर है, ये बेस है, बेस मतलब सेवन, कर्ण का मतलब वन वन थ्री। समझ में आया, ये हो गया। मुख्य क्वेश्चन में जो पूछा था उसे एक बार दिखाइएगा, क्या कह रहा है, ध्यान से दीजिए, देखिए। मुख्य क्वेश्चन में क्या कह रहा था बाबू, भाई दिखाओ यार, सतवां नंबर ना, ठीक है। कह रहा था वन प्लस साइन थीटा और one minus sine theta upon one plus cos theta और वन माइनस कॉस थीटा, ये निकालना है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इनको हल करेंगे। चलो फर्स्ट क्वेश्चन हम उतारते हैं जो आपके बुक में दिया है, one plus sine theta one minus sine theta, ऐसे कुछ हमें निकालना है ना। नीचे क्या है, one plus cos theta one minus cos theta, ये हमें क्या करना है, फाइंड करना है। तो चलो फटाफट क्वेश्चन हटा के इनके मान रख लेते हैं, रख लेना, ठीक है। अ, देखो भाई नीचे थोड़ी कम जगह है बाबू, और ये फ्रैक्शन के फॉर्म में है, इसलिए इसको मान रखने के लिए थोड़ी जगह चाहिए, तो इनके मान मैं आगे लिखूंगा। आपको एक सुझाव बता दूं, सभी बच्चे क्या करोगे, सबसे पहले इतना लिख लो, ये पहली लाइन लिख लेना, दिया है वाला, उसको लिखने के बाद में आप इसको बना लेना पूरा, ठीक है। इसको पूरा बनाने के बाद यहाँ तक लगा लेना, यहाँ तक लगाने के बाद फिर ये साइन थीटा बराबर जो है और कॉस थीटा बराबर जो है इसको पूरा लिख लेना, ठीक है। अगर आप नीचे ऊपर कॉपी में लिख रहे हो तो, अगर आप नीचे ऊपर नहीं लिख रहे हो, आपकी कॉपी में जगह है तो जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे बगल बगल भी कर लो, समझ में आया ना, ठीक है। अगर कॉपी में जगह नहीं तो पहले ये पहले वाली लाइन लिखना है, फिर ये पूरा बनाना है, फिर ये लाइन लिखना है बीच वाली, फिर ये लिखना है, फिर इसको बाद में करना है। अब मैं मिटाऊंगा क्योंकि हमारे पास जगह नहीं है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, मिटा के सारे मान रख देंगे, फाइनल में आंसर आ जाएगा। बस यही था मेन आपका सोल्यूशन, ठीक है। कोई डाउट है आप कमेंट करो, मैं बताऊंगा, निसंकोच आप कमेंट करिए, पूछिए, कोई भी डाउट है आप पूछिए। चलिए, वन प्लस साइन थीटा, भाई मान इसके यहाँ रखेंगे बाबू ऊपर साइड में, हाँ ठीक है। तो वन प्लस, यहाँ से आ जाओ, one plus sine theta, sine theta का मान अभी अभी आया था एट अपान अंडर रूट कितना है जो भी है देख लो। लेकिन उसके पहले एक चीज़ और समझो भाई, one plus sine theta one minus sine theta एक सूत्र भी होता है। अगर वैसे भी कोई सूत्र नहीं होता तो ऐसे मान लो A plus B A minus B है ना, A plus B A minus B होता नहीं है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर होता ना भैया। तो बाबू ये ऐसे बन जाएगा, इसका फार्मूला होता है one minus sine square theta हो जाएगा और ये one minus cos square theta हो जाएगा। ये फार्मूला होता है, A plus B A minus B लगा दो तब भी तो हो जाएगा ना, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर हो जाता है ना। तो इसलिए ये इसको पूरे को हम ऐसा लिख सकते हैं, समझ रहे हो ना? हम्म, नहीं समझे? देखो समझो, ये one minus sine square theta होता है वन प्लस साइन थीटा और वन माइनस ये साइन थीटा, ये फार्मूला होता है, सूत्र होता है, याद रखना, ठीक है। ये इसके बराबर होता है। इसी तरह से छात्रों one minus cos square theta, ये वन प्लस कॉस थीटा और वन माइनस कॉस थीटा, ये दोनों क्या हैं? ये सूत्र हैं, इन्हें याद कर लीजिए। इसलिए हम इस पूरे को उधर वैसे लिख सकते हैं। अब सारे मान रख देंगे, वन माइनस साइन थीटा का मान है आठ बटा अंडर रूट हाँ वन वन थ्री, और इसका चूंकि होल स्क्वायर है यहाँ पर इसलिए इसका होल स्क्वायर। उसी तरह से इसमें वन माइनस ये seven upon under root one one three इसका होल स्क्वायर। इसमें किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं, ठीक है, बहुत आसान है। अब मैं इसको मिटा रहा हूँ, देखिए मैं जैसे जैसे करता जाऊँ साथ साथ में आप लोग करते जाओ, जिससे कि आपके लिए भी कोई प्रकार की परेशानी ना हो और हमारे लिए भी ना हो। हम्म, चलो।
देखो भाई, ये अंडर रूट में है ना बाबू, किसी भी नंबर को अगर अंडर रूट में लिखा है, अगर उसका स्क्वायर करते हैं ना तो वो नंबर वैसे उतर जाता है सीधा साधा, उसमें कोई प्रकार का बदलाव नहीं होता है, ठीक है। और आठ अंडर रूट में नहीं है, इसलिए जब इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, आठ का हो जाएगा चौंसठ और ये एक सौ तेरह ऐसे ही रहेगा, ये हो जाएगा वन माइनस सात का वर्ग एक सौ उनचास और ये एक सौ तेरह ऐसे ही रहेगा, ठीक है। आप लोग कक्षा दस में पहुंचे, इतना तो आपको आता ही है, नहीं आता तो बताना। हम्म भाई आठ का वर्ग हो गया चौसठ हो गया, लेकिन इसका वर्ग होगा तो क्या होगा? अगर कोई भी नंबर वर्ग में होता है उसका वर्ग करते हैं तो वो नंबर आ जाता है बस रियल में, बाकी कोई बदलाव नहीं होता, वर्गमूल हट जाता है, ठीक है। इनके नीचे वन लिखिए, इनके नीचे वन लिखिए, सबका क्रॉस मल्टीपल करिए, तिरछा गुणा जिसे बोलते हैं, तिरछा गुणा हम कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये करो, जगह है, मैं इधर मिटा के इधर करूंगा, ठीक है। चलिए तो ये सब मैं मिटा देता हूँ, आप लोग इन सबको देख लिए हो, लिख लिए हो, इसमें किसी को कोई प्रकार का अभी संशय नहीं है। संशय मतलब शंका, मतलब भय, हाँ हम्म, चलो तो भैया इनका क्रॉस मल्टीपल कर लेंगे बाबू, यहाँ से हल करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ तेरह माइनस चौंसठ अपान एक सौ तेरह। ये तुम्हें हल करना आता है, मैंने इसका इसमें गुणा किया, इसका इसमें किया, इसका इसमें किया, वैसे इसमें भी हो जाएगा एक सौ तेरह माइनस उनचास अपान एक सौ तेरह, ये कट जाएगा। ये आप घटा के देखो पहले, फिर मुझे बताओ। हम्म सब्ट्रैक्ट कर लो, क्या आएगा बाबू, फोर्टी नाइन, क्या आएगा ये फोर्टी नाइन आएगा। इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट करो तो सिक्सटी समथिंग आएगा, सिक्सटी फोर आएगा ना, घटाना उटाना जानते हो, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। क्या आएगा, सिक्सटी फोर आएगा। कंफ्यूजन में हो ये देखो, घटा लो ना, तेरह में से नौ गया चार, ये बचा दस, दस में से चार गया छः, समझ में आया ना? हाँ तो ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया क्या, यही तो निकालना था, यही निकालना था, इसका मान ही तो निकालना था, ये हो गया डन। लिख लीजिए आप लोग, इनको लिखना है लिख लीजिए, पहला क्वेश्चन हो गया इसका, यानी आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा था भाई, क्वेश्चन नंबर फाइव सेवन नंबर हो गया बाबू, सेवन नंबर हो गया। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए, जल्दी करिए, हो गया। क्वेश्चन नंबर आठवां पे आ जाओ, आठवां देखो भैया, आठवां दिखाओ जल्दी से, क्वेश्चन नंबर आठवां दिखाओ, क्या कहता है समझना। आठवां नंबर कह रहा है कि यदि थ्री कॉट ए बराबर फोर है तो जांच कीजिए one minus tan square A plus नहीं one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर cos square A minus sine square A है या नहीं है।
बताइए। ये पूछ रहा है कि ऐसा है या नहीं है, आपको जांच करके बताना है। तो मुझे ये बताओ कितने बच्चे एनसीईआरटी वाली बुक लिए हो बाबू? लिए हो सभी बुकें? हम्म, अगर आप लोग एनसीईआरटी वाली किताब लिए हो तो आपके सामने ये क्वेश्चन दिख रहा होगा और आप उससे बहुत कुछ सीख गए होंगे, मतलब समझ गए होंगे कि क्वेश्चन क्या क्या आ रहा है वास्तव में, है ना। चलिए लिखेंगे पहले जो दिया है, फटाफट लिखो, लिखो दिया है, लिखो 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 लिखो, लिखोगे गिवन, इंग्लिश मीडियम वाला लिखेगा बच्चों गिवन। क्वेश्चन नंबर आठवां लिखिए, दिया है, गिवन है three cot A equal four, ये दिया है। तो बाबू हो यहाँ पे कॉट ए बराबर आएगा आपका फोर अपान थ्री, क्या आएगा? फोर अपान थ्री। और हमको पता है कि जो कॉट ए बराबर सूत्र होगा वो टेन का उल्टा होता है। टेन का सूत्र क्या होता है? लाल बटा कक्का से लंब बटा आधार, तो इसका हो जाता है आधार बटे लंब, बेस अपान परपेंडिकुलर, ठीक है, बी अपान पी, मतलब समझ रहे हो, बेस अपान परपेंडिकुलर, ठीक है, डन। तो आगे बढ़े, कितना हो गया? पूछा क्या था? बड़ा अजीब टाइप का पूछा है। कह रहा जांच कीजिए फलाने फलाने बराबर हैं कि नहीं है। तो कोई बात नहीं, हमें टेन और कॉस और साइन का मान पता होना चाहिए, तभी हम ये जांच पड़ताल कर पाएंगे। तो इसके लिए पहले हम इधर साइड में एक समकोण त्रिभुज बनाएंगे और इस समकोण त्रिभुज में बना करके पहले जो हमें साइड नहीं दी उसको भी ज्ञात करेंगे और ज्ञात करने के बाद ही कुछ करेंगे, ठीक है। तो कोण ए दिया है, ठीक है, समझना। तो वो देखो यहाँ पे एक चीज़ समझना, हम ए यहाँ पर मान लेते हैं, यहाँ पर बी, यहाँ पर सी, कहीं भी कुछ भी मान सकते हो, लेकिन हमने यहाँ पर माना है। तो हमारे लिए लंब ये सामने की भुजा हो जाएगी, ये आधार हो जाएगी, ये कर्ण हो जाएगी, ठीक है। और चूंकि यहाँ सूत्र में होता आधार बटे कर्ण, तो आधार क्या है चचा? हम्म, क्योंकि हमें आधार बटे कर्ण ये दिया भी तो है ना, यानी इसमें आधार दिया है और कर्ण भी दिया है। आधार चार दिया है, क्या दिया है? अरे ये लंब होगा तो ये आधार होगा ना यार, आधार चार दिया है और और क्या दिया? लंब दिया है ना, लंब क्या दिया है? तीन दिया है, ठीक है, मैंने रख दिया। आप समझ गए ना मेरी बातों को, आप समझ गए। अब जो एक भुजा नहीं दी गई है उसको भी हम निकाल लेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखो पाइथागोरस प्रमेय से, क्या लिखोगे भाई? पाइथागोरस प्रमेय से। तो बाबू देखो यहाँ पर सूत्र होता है ए सी का स्क्वायर इक्वल ए बी का होल स्क्वायर और प्लस बी सी का होल स्क्वायर। सारे फार्मूले लगाओगे, ए बी का होल स्क्वायर मतलब फोर का स्क्वायर, बी सी का स्क्वायर मतलब भाई बी सी बी सी ये थ्री का स्क्वायर हाँ? तो कर लो ये सोलह प्लस नौ मतलब ये हो जाएगा पच्चीस। ए सी बराबर हो जाएगा अंडर रूट पच्चीस ए सी बराबर आएगा पाँच। कितना आएगा? ए सी का मान पाँच आएगा। डन। कोई दिक्कत नहीं ना, थोड़ा सब्र करोगे तो सब दिखेगा, कोई दिक्कत नहीं, चलो। यानी ये क्या आ गया? पाँच आ गया। अब हम यहाँ पर सारे मान निकाल लेंगे जो हमें ज़रूरत है। जैसे कि साइन, क्वेश्चन में फिर से देखो एक बार। कि one minus tan square A upon one plus tan square A, ये बराबर है cos square A minus sine square A के बराबर है या नहीं है। इसकी जांच के लिए हमें टेन, साइन और कॉस सारे मान मालूम होने चाहिए। तो हम साइन ए का मान निकालेंगे, कॉस ए का मान निकालेंगे और टेन ए का मान निकालेंगे। तो साइन ए बराबर लंब बटे कर्ण सूत्र होता है, सबको पता है। तो लंब बटे कर्ण, बाबू ध्यान देना, कोण ए है सब में वही है, कोण नहीं बदल रहा है, इसलिए लंब कर्ण आधार कभी नहीं बदलेंगे, सब वही रहेंगे, ठीक है। तो ए के लिए लंब तीन हो जाएगा, कर्ण पाँच हो जाएगा, यानी हम रख देंगे क्या, तीन बटा पाँच, ठीक है। क्या रखेंगे, तीन बटा पाँच, ये हो जाएगा तीन बटा पाँच। इसी तरह से कॉस ए का सूत्र क्या हो जाएगा, लाल बटा कक्का से, लाल बटा कक्का से हो जाएगा आधार बटे कर्ण, ठीक है। तो आधार बटे कर्ण, देखो बाबू यहाँ पे समझना, आधार क्या है आपका, भाई आधार क्या है वहां पे देखो ना, अगर ये कोण इस पे बन रहा है तो इसके सामने लंब हो जाएगा, आधार चार हो जाएगा, कर्ण पाँच हो जाएगा, यानी चार बटे पाँच। इसी तरह से टेन का भी हो जाएगा, लाल, लाल बटा कक्का से लंब बटा आधार, ये आप सबको पता है। तो सामने की भुजा लंब हो जाएगी, आधार यानी तीन बटा चार। समझ में आया ना, ये हमें दिया है। अब हमें जो जांच करना है उसको एक को एल एच एस मान लेंगे, एक को आर एच एस मान लेंगे और दोनों मान हम निकाल लेंगे, है ना। चलिए रख देते हैं, फिर क्या दिक्कत है। लिखिए, इतना लिख लिए, इतना ऐसे कर लो अगल बगल में, कॉपी में इतनी जगह होती है तुम बगल बगल कर सकते हो। इतना कर लिया, इतना करने के बाद फिर क्या करोगे, उसके नीचे लिखो जो भी निकालना है, हम उसको लिखने चल रहे हैं, ठीक है। अरे भाई एक जो इसके पहले का क्वेश्चन करवाया था उसमें दो पार्ट था ना, दूसरा पार्ट तो तुम ऐसे कर लोगे कि नहीं, सातवें क्वेश्चन में स्क्वायर भी था ना, कॉट स्क्वायर, कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। चलो तो चलो इसमें क्या करेंगे, L H S R H S ले लेंगे। सबसे पहले हम एल एच एस ले लेते हैं, हाँ एल एच एस मतलब लेफ़्ट हैंड साइड वाला पद, ठीक है। तो क्या है भाई, स्क्रीन पे देखो, one minus tan square A upon one plus tan square A, ये है one minus tan square A और one plus tan square A. तो ये फार्मूला इधर साइड में हम अप्लाई करेंगे, फटाफट रखते जाएँगे, आंसर दौड़ते आएगा। तीन बटा चार दिया है, क्या दिया बाबू, तीन बटा चार, तो वन माइनस ये थ्री अपान फोर का होल स्क्वायर हो जाएगा और ये one plus three upon four का whole square equal one minus nine upon sixteen और one plus nine upon sixteen. सबके नीचे वन वन लिखिए, ठीक है, तिरछा गुणा करिए। अब इसके बाद में हम यहाँ के बाद में उधर साइड हल करेंगे। भाई सोलह का सोलह में एक में गुणा होगा तो क्या होगा बाबू, सोलह माइनस ये नौ नीचे सोलह, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। सिक्सटीन का वन में मल्टीपल, वन का नाइन में, उसी तरह से इसमें भी होगा। ये हो जाएगा सोलह कम सोलह नौ बटा सोलह, सोलह से सोलह कट गया, इसमें से घटाओगे तो नौ आ जाएगा, सात आएगा, ये पच्चीस, सेवन अपान ट्वेंटी फाइव कितना आएगा, सेवन अपान ट्वेंटी फाइव। ये किसका मान आया, एल एच एस का मान आया। अभी हमसे पूछा था कि क्या ये दोनों आपस में बराबर है या नहीं है, इसलिए हम आर एच एस के भी मान को प्राप्त करेंगे। इसको लिख लीजिए, फिर आर एच एस का निकालते हैं, ठीक है, हो गया इतना। चलो अब आर एच एस का मान निकालेंगे, इसी जगह पे निकालेंगे क्योंकि हमें साइन का टेन के मान की जरूरत है। अगर इसको मिटा देंगे तो हम कहाँ से लिखेंगे। हो गया इतना। अब लिखो आर एच एस, क्या लिखोगे, आर एच एस मतलब राइट हैंड साइड वाले जो टर्म्स हैं हमें उनको हल करने हैं। देखिए पूरा क्लास एंड तक देखना, बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं। पंकज बिल्कुल आपका कमेंट दिख रहा है बाबू, प्रियंका सिंह दिख रहा है कमेंट आपका, मोहित, राजेश अग्रवाल, सुमित और एमडी माजिल, ठीक है, नाम अजीब अजीब से आपके, ठीक है। तो डोंट वरी, आप क्लास पे ध्यान दो बस। R H S, R H S वाला पद क्या है भाई, स्क्रीन पे देखो नीचे दिख रहा है ना, cos square A minus sine square A, क्या दिया है, cos square A minus sine square A. यहाँ पर कोई सूत्र नहीं रखेंगे, सिर्फ कॉस और साइन के मान रखेंगे। तो कॉस ए का मान चार बटा पाँच दिया था बाबू, इसका होल स्क्वायर कर दो। साइन ए का मान तीन बटा पाँच दिया था, इसका होल स्क्वायर कर दो। फाइनल में आपका हो जाएगा चार चौका सोलह बटा पच्चीस माइनस तीन का नौ बटा पच्चीस।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। सोलह में से नौ घटा लोगे, सोलह माइनस नौ बटा पच्चीस, फाइनल में आपका आएगा सात बटा पच्चीस, ये आंसर हो जाएगा। अरे वाह, आंसर नहीं, आंसर नहीं, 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 ये क्या हो गया, आर एच एस हो गया ना। अब क्या करोगे आप पता है, अभी आपने देखा कि एल एच एस भी इतना ही आया था, बोलो आया था कि नहीं आया था? एल एच एस भी इतना ही आया था ना, तो आप लिखोगे यहाँ पर L H S equal R H S, हाँ, L H S equal R H S. पूछा क्या था क्वेश्चन में, कह रहा था क्या ये आपस में बराबर है या नहीं है। हम्म, आप नीचे लिख दो, अतः अतः one minus tan square A upon one plus tan square A बराबर cos square A minus sine square A है। हाँ, मतलब दोनों बराबर हैं, ठीक है। या फिर लास्ट में एल एच एस बराबर आर एच एस लिख दोगे तो भी समझने वाले समझ जाएंगे, हो गया। तो ये दोनों तरीका आप कुछ भी कर सकते हो, इसमें किसी को परेशानी दिक्कत नहीं ना, कोई परेशानी नहीं ना। चलिए तो लिख लीजिए, आपका आठवां नंबर हो गया, डन। इसके बाद अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। ध्यान देना, नौ नंबर क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है, स्क्रीन पर है, बहुत ही प्यार से दिख रहा है, आप उसे देखिए और समझिए। क्या कहता है, कह रहा है कि दिया है, क्या दिया है, tan A equal one upon root three equal क्या, लंबटे आधार इक्वल पी अपान बी, मैंने लिखा है, दिया है। क्यों, क्या है इसका मतलब जरा समझिए। एक्चुअली टेन ए बराबर ये तो हमें दिया है क्वेश्चन में, आप देखिए नीचे स्क्रीन पे सबके नीचे दिख रहा है, सबसे नीचे। और टेन ए का जो सूत्र होता है त्रिकोणमितीय अनुपात में, वो लंब बटे आधार होता है, मैंने बताया है ना, लंब बटे आधार। लंब को इंग्लिश में परपेंडिकुलर बोलते हैं, आधार को बेस बोलते हैं, इसलिए मैंने पी अपान बी लिखा, यानी ये सीबीएसई वाले के लिए, हाँ? ठीक है भाई। अगर कोण को हम इस पे मानेंगे बाबू और बी जो है समकोण है, सी ए है, <clears throat> तो हमारा जो लंब होगा परपेंडिकुलर वो इसके सामने वाली साइड होगी, मतलब बी सी होगी। <clears throat> ये क्या होगी, लंब होगी। अगर ये लंब होगी तो ये आधार होगी और ये कर्ण होगी, ठीक है। तो हमें क्या दिया है, दो साइड दी गई, लंब और आधार दिया है। तो लंब क्या है भाई, वन है, आधार क्या है बाबू, तीन है, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना, लेकिन ये तीन नहीं दिया है, अंडर रूट में तीन दिया है, तो आप यहाँ पर अंडर रूट तीन लगाएंगे, ठीक है, हो गया। अब एक साइड इसमें नहीं पता हमें, उसको क्या करेंगे, पाइथागोरस प्रमेय से निकालेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लिखोगे पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। ए सी का होल स्क्वायर इक्वल आप लगाओगे ए बी का स्क्वायर धन बी सी का स्क्वायर, ठीक है। तो ए बी का स्क्वायर, ए बी मतलब अंडर रूट तीन का होल स्क्वायर और धन बी सी का होल स्क्वायर यानी वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इसका स्क्वायर हो जाएगा तो ये तीन रहेगा प्लस वन। आपको पता है कि तीन का होल स्क्वायर कुछ भी करोगे तीन ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, डन।
इस तरह से मेरे साथी ये चार हो जाएगा और ये ए सी बराबर क्या हो जाएगा? अंडर रूट चार, तो ए सी बराबर आएगा दो। ये आप सबको पता है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं ना, कोई डाउट नहीं। आगे बढ़ें, यानी हमें जो है वो ए सी भी मिल गया। क्वेश्चन में पूछ क्या रहा था, एक नज़र मैं फिर से दिखाऊंगा, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं, कुछ ना बताऊं। देखो क्वेश्चन कह रहा था कि साइन ए, पहला इसमें दो पार्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन में। हम्म, कह रहा कि sine A cos A plus cos A sine C का मान ज्ञात कीजिए। तो पहले हम जो जो कह रहा है उसका मान सब यहाँ पर फाइंड कर लेंगे, ठीक है, तब निकालेंगे। तो यहाँ पर हमें साइन ए का मान निकालना है, साइन सी का भी मान निकालना है, पहले इकट्ठा लिखेंगे साइन वाले जो भी हैं। कॉस ए का मान निकालने हैं, क्यों कॉस ए निकालने हैं ना, हम्म, और कॉस का सी का भी मान निकालना है। ये हमें इतने मान पहले फाइंड करने हैं, तब हम इन दोनों क्वेश्चन के पार्ट को कर सकते हैं, ठीक है। साइन का सूत्र होता है बाबू लंब बटे कर्ण, हम्म, यानी परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस। तो अगर हम कोण ए पर मानेंगे तो लंब उसके सामने की भुजा होगी, होगी ना। तो ये क्या है, कोण ए पर बनेगा तो इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर होगी, यानी लंब होगी, जिसका मान है एक, वन, वन है ना। और ये आधार होगा तो ये कर्ण होगा, यानी ये वन अपान टू। नहीं समझ में आएगा बिल्कुल बता देना, ठीक है। अगर मैं ऐसे थोड़ा सा और समझने के लिए आपके लिए लिख दूं, ये हो जाएगा वन किसका मान है, बी सी का और ए सी, यानी साइन ए बराबर क्या हो जाएगा, बी सी अपान ए सी। लेकिन बी सी ए सी से नहीं मतलब, ये तुम्हें समझने के लिए मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। हमारा मेन उत्तर वन अपान टू है। इसके लिए भी सूत्र तो वही होगा, लंब बटे कर्ण ही होगा। आप कहोगे फिर दोबारा काहे लिखे हो भाई, कोण बदलेगा तो लंब कर्ण का मान बदल जाएगा बाबू, लेकिन सूत्र वही रहेगा, ठीक है। लंब कर्ण के मान बदल जाएंगे। कोण सी है इसमें, हम कोण यहाँ पर लेंगे, अब सी पर, याद रखना इस पे नहीं लेंगे। तो हम यहाँ खड़े होके अब देखेंगे सी पर, तो इसके सामने की भुजा लंब होगी, और ये क्या है, कर्ण कभी नहीं बदलती है, कोण चाहे जहां चला जाए, यहाँ वहां वहां, ठीक है। तो समकोण त्रिभुज में हमेशा नब्बे के सामने वाली भुजा कर्ण होती है। ये नब्बे बन रहा है ना, इसके सामने की भुजा हमेशा क्या होती है, कर्ण होती है। कोण इस पे बनेगा तो इसके सामने की भुजा लंब हो जाएगी, यानी रूट तीन और कर्ण दो, यानी रूट तीन बटा दो, क्या हो जाएगा, रूट तीन बटा दो। रूट तीन किसका मान था, ए बी का, दो क्या मान था, ए सी का। कॉस में आ जाओ, कोण ए पर बन रहा है, ध्यान देना, कोण ए पर बन रहा है बाबू, तो ए से देखेंगे, यहाँ से सामने की भुजा लंब होगी, ये आधार होगी, ये कर्ण होगी। तो इसका सूत्र क्या होता है, लाल बटा कक्का से आधार बटा कर्ण।
आधार बटा कर्ण होता है ना, तो इसके सामने की भुजा क्या होगी, लंब होगी। आधार क्या है, ये है ना, ये आधार है, ये कर्ण है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, रूट तीन बटा दो। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना, कोई प्रॉब्लम होगी तो बता देना, ठीक है। इसी तरह से सी का निकाल लो, इसका भी सूत्र आधार बटे कर्ण ही होगा, आधार बटे कर्ण होगा। हम्म, अगर जब कोण सी पर बनेगा तब ध्यान देना, सी पर बन रहा है, इसके सामने की भुजा लंब, ये आधार ये कर्ण, तो भाई हमें चाहिए आधार और कर्ण, तो सामने की भुजा लंब, नीचे वाली आधार, आधार यानी वन और कर्ण यानी दो। मान इन भुजाओं के भी लिख दो, वन किसका मान था, बी सी का, दो किसका मान था, ए सी का, रूट तीन किसका मान था, ए बी का, दो किसका मान था, ए सी का। ये मैंने इसलिए लिखा आपको समझने के लिए कौन कौन सी भुजा का मान रखा गया है, ठीक है। इतना लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं क्वेश्चन फिर से आपको आगे करवाता हूँ, ठीक है। अब सब कुछ हो गया है, बना बनाया, मतलब खाना तैयार हो गया, केवल खाना है। हाँ, यानी जो भी चीज़ें ज़रूरतें थी उन ज़रूरत की चीज़ों को यहाँ पर लिख लिया गया है, ठीक है। अब आपको सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन का सलूशन करना है। ओके डन। चलिए तो भाई जिनकी ज़रूरतें थी उनको मैंने प्राप्त कर लिया है, अब हमें क्वेश्चन करना है। तो इसका फर्स्ट पार्ट हम ऊपर साइड में लिखेंगे बाबू, यहाँ पर ध्यान देना। फर्स्ट पार्ट कहता है sine A into cos C, ये आपको निकालना है, sine A into cos C, इसके आगे दिख रहा है ना, और है इसमें कॉस ए साइन सी, क्या है, कॉस ए साइन सी। हमें इसके क्या करने हैं, मान फाइंड करने हैं। तो साइन ए का मान जो आया है उसे ला के रखो एक बटा दो, साइन ए का मान क्या आया है एक बटा दो इंटू कॉस सी का मान क्या आया है बबुआ, कॉस सी मतलब ये भी एक बटा दो ही है, प्लस कॉस ए का मान क्या आया है देखो रूट तीन बटा दो, और साइन सी का मान भी वही है, मतलब ये सब बराबर हो गए संयोग से, ये लो, ठीक है, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। इनका मल्टीपल करोगे आपस में बाबू, ये वन अपान फोर हो जाएंगे, और ये प्लस देखो अंडर रूट तीन का अगर अंडर रूट तीन में गुणा करेंगे, मैं तुम्हें बहुत बार बताया हूँ, एक्चुअली अंडर रूट नौ होगा, इसका वर्गमूल करेंगे तो तीन आएगा। ये इसका पूरा डिटेल है जो यहाँ पर फुल डिटेल में देख लो, दिख रहा है ना, ये पूरा डिटेल है। लेकिन वास्तव में अगर हम शॉर्टकट में करना चाहें तो आप ये समझ लो कि कहीं भी अगर ऐसे आपको मिले कोई भी संख्या वर्गमूल में है, उसका स्क्वायर है, तो उसका आंसर हम शॉर्टकट में वो नंबर लिख देते हैं वर्गमूल, और वो रूट दोनों हटा देते हैं बस। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, ये तीन बटा नीचे दो दो का चार, बस हो गया। इस तरह से हर हर बराबर है तो नीचे वैसे रह जाएगा, वन प्लस थ्री ये जुड़ जाएगा, ठीक है। इसका आंसर कितना आएगा आप लोग समझ गए होंगे, कमेंट कर दो फटाफट चचा। चलो तो।
वन आएगा ना? हम्म कर लो कर लो, देर ना करो, बिल्कुल फटाफट जल्दी जल्दी से बोलते रहो। हम्म वन आएगा ना? ठीक है। तो इस तरह से आपका क्या हो जाएगा, ये फोर अपान फोर, ये कट जाएगा, one upon one equal one. क्या आ गया एक, लिख लीजिए। नाइन नंबर का फ़र्स्ट पार्ट हो गया डन। इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को ना, कोई परेशानी नहीं, सब कुछ मस्त एकदम टॉप। चलो ठीक है, ओके, एकदम क्लियर है ना? हम्म एकदम मस्त है। इसको जल्दी नोट करो, सेकंड पार्ट दिखाता हूँ, बहुत जल्दी करो फटाफट फास्ट। सेकंड पार्ट देखिए आपके सामने आ चुका है अगला इसमें का, इसमें दो पार्ट थे ना, तो चलो भाई रख लो cos A into cos C minus sine A into sine C. तो कॉस ए का मान क्या है, रूट तीन बटा दो, क्या है भाई, रूट तीन बटा दो into cos C, cos C का मान एक बटा दो है, minus sine C, sine C का मान रूट तीन बटा दो है, और साइन सॉरी साइन ए था पहले यार, तो साइन ए का मान एक बटा दो है, ठीक है, एक बटा दो है, उसके बाद फिर रूट तीन बटा दो रहेगा। ये कुछ ऐसा है क्योंकि साइन ए का मान एक बटा दो है, साइन सी का मान रूट तीन बटा दो है। इनको हल करेंगे, आपको पता है कि ये रूट तीन हो जाएगा, ये दो दूना चार हो जाएगा, माइनस वही यहाँ पर भी हो जाएगा। क्यों भाई, मुझे तो लग रहा है ये भी गड़बड़ा गया का, जीरो हो जाएगा का। हम्म यहाँ पर एरो लगा सकते हैं, तो अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट तीन अपान फोर हो जाएगा, क्योंकि हर हर बराबर है, तो जीरो अपान फोर दिख रहा है ना, बराबर फाइनल में जीरो आएगा, सुनना आएगा। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? इस तरह से आपका प्रश्न संख्या नौ भी समाप्त होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन भी कंप्लीट हो गया, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हम्म कोई दिक्कत नहीं ना किसी को, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी, आगे बढ़ें। चलिए बहुत जल्दी, फास्ट, वेरी गुड, चलिए ठीक है, डन। अगली प्रश्न संख्या दस और ग्यारह, ध्यान दीजिएगा और समझिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन कैसे होगा, जरा ध्यान देना बाबू, समझना क्या कह रहा करने को, थोड़ा समझना। हम्म थोड़ा नहीं मतलब पूरा समझना क्या कह रहा है। देखो कह रहा है कि त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, जिसमें पी आर धन क्यू आर बराबर पच्चीस सेंटीमीटर है, पी क्यू बराबर पाँच सेंटीमीटर है, साइन पी कॉस पी और टेन पी के मान ज्ञात करने हैं। ठीक है, ये आपको क्या करना है, फाइंड करना है। तो बहुत आसान है, सिंपल सा है, डोंट वरी, कोई दिक्कत नहीं है, कर लेते हैं हम लोग। कैसे भाई, त्रिभुज पी क्यू आर एक बना लो, जैसे अभी मैं समकोण त्रिभुज बना रहा था, इसमें कह भी रहा कि कोण क्यू समकोण है, इसमें पी क्यू धन क्यू आर पच्चीस सेंटीमीटर है और पी क्यू पाँच सेंटीमीटर दिया गया है। तो इसमें से जो एक नहीं दिया गया उसको निकाल लोगे ना, निकाल के और मान निकाल लेना। इसको आप लोग होमवर्क करोगे, ठीक है।
मैं कहो तो थोड़ा सा तरीका बता देता हूँ। हम्म? कर लेना वैसे हिंट्स मिल जाएगा, इतना बहुत है, चलो। नहीं आएगा तो बताना, वैसे आप लोगों को भी कुछ करना चाहिए थोड़ा बहुत ना। ठीक है? चलो क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए। इलेवन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा सा आपको समझने लायक है। कह रहा बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य हैं या असत्य हैं, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। मतलब इनको बताना तो है लेकिन कारण भी बताना है, ठीक है। तो इलेवन नंबर प्रश्न का पहला पार्ट क्या है, सत्य है कि असत्य है ये बताना है और उसका रीजन देना है कि भाई क्यों। तो चलो पहले पार्ट में पढ़ते हैं। कह रहा है कि टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है। भाई ये कौन सी बात है? हम्म, टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, ये तो हो ही नहीं सकता है भाई, कुछ भी हो सकता है, अलग अलग हो सकता है। हाँ, तो पहला क्या है, असत्य है। क्यों है मैं बता रहा हूँ, सुनो, ये फॉल्स है। टेन ए का मान हमेशा एक से कम होता है, tan A is less than one हमेशा। ये कोई रूल नहीं है, ये कोई ऐसी विधि नहीं है कि ऐसा होता है, ज़्यादा कम हो सकता है। कैसे? कारण सहित बताने को बोला है तो आप एक काम करो, चलो कारण में थोड़ा डिटेल में बता देता हूँ। आप इधर साइड में एक समकोण त्रिभुज बनाइए, ऐसे एक समकोण त्रिभुज बनाइए, बना लिया। इनके नाम लिख लो, को भी आ, कुछ भी लिख लो, ए बी सी मैंने लिख लिया, क्योंकि हमें दिखाना है कि टेन ए का मान हमेशा एक से कम नहीं होता है, ठीक है। तो हम इनकी भुजाएँ कुछ भी मान सकते हैं, हमें सिर्फ सिद्धि तो करना है ना। वैसे ये पूछा है कारण बताओ, इसलिए बता रहा हूँ, नहीं कोई जरूरी नहीं था। तो इनकी भुजाएँ हम कुछ भी ले सकते हैं, मान लो आधार को ले लिया बारह है, इसको ले लिया पाँच है, ठीक है। आप समझना, समझना यहाँ से थोड़ा सा, ठीक है, डन। तो साथियों अगर यहाँ से हम टेन ए का मान निकालें इस सूत्र से तो क्या होगा मुझे बताओ। हाँ, टेन ए का मान क्या होगा भाई? लाल बटा कक्का से अगर आप सूत्र लगाओगे, ये लाल बटा कक्का, हाँ ये आप सबको पता ना बाबू, मालूम है ना ये? तो ये यल अपान ए होगा ना, टेन का मान, यानी लंब बटे आधार, बोलो होगा कि नहीं? क्या होगा? लंब बटे आधार होगा ना भाई, होगा ना बाबू, लंब बटे आधार। तो देखो इसमें इसके सामने की भुजा लंब, ये आधार, यानी हम कह सकते हैं सामने की भुजा लंब यानी बारह और बटा पाँच। यहाँ से इस फिगर के अकॉर्डिंग टेन ए का मान बारह बटा पाँच आ रहा है। अगर बारह बटा पाँच को आप भाग दे के देखो आपस में तो कितना आएगा, भाग दोगे तो टू पॉइंट फोर समथिंग आएगा, बोलो आएगा ना। अब टू पॉइंट फोर क्या वन से कम है? बोलो टू पॉइंट फोर क्या वन से कम है? नहीं है ना। तो कैसे कह रहा है ये क्वेश्चन में कि टेन ए का मान हमेशा एक से कम होता है? भाई कुछ भी रख सकते हो इस पे, हमें तो सिद्धे करना ना, ये तो इल्जाम लगा रहा सीधा सीधा। यहाँ से भी ये सिद्ध हो जाता है क्या, two point four is greater than one. क्या कह रहा क्वेश्चन में कि टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, ये तो एक से कम हुआ, ठीक है।
यानी कहने का मतलब इसके अकॉर्डिंग ये सही हो गया ना, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ये मान हमने अपने से रखे थे ना, हम चलो इनको थोड़ा बदल देते हैं, उसमें क्या जाता है। ये पहली कंडीशन मैंने चेक किया जिसमें ये दिखा रहा है कि हाँ टेन ए का मान एक से कम होता है, लेकिन दूसरी कंडीशन एक और देख लेते हैं, उसमें क्या जाता है, एक और देख लो। हम इसको पाँच मान लें, इसको बारह मान लें, तब क्या होगा भाई? हमें मानना ही तो है, हमें सिद्धि तो कर, मतलब हम कुछ भी मान सकते हैं ना, ऐसा कहीं कुछ कहा तो है नहीं। तो इसमें जरूरी नहीं कि हम बारह और पाँच ही माने, इस पर तुम कोई गिनती मान लो, इस पर कोई मान लो। हमने लिया ट्वेल्व और फाइव चुना है तो ठीक है, चलो। तो अब क्या होगा यहाँ पे समझना, दूसरी कंडीशन में भी समझ लो। अगर हम बारह और पाँच मान लेते हैं तो भाई लंब पाँच हो जाएगा, ये हो जाएगा। इसको अगर भाग देंगे बाबू, आप लोग भाग दे के देखो एक बार, तो आपको पता है ना क्या आएगा भाई। पाँच में बारह से भाग करोगे, जीरो बार जाएगा, जीरो फाइव आएगा, दशमलव बढ़ाओ, जीरो उतारो, बारह चौक अड़तालीस ना घटाने पे कितना आया दो, जीरो उतारा, बारह एक कम बारह, मतलब zero point four one something आएगा, जो भी आएगा ना। तो क्या है ये, ये zero point four one something जो भी है, ये वन से कम है कि ज़्यादा है? लेस देन वन है ना, एक से छोटा है ना ये, है ना। यानी जो ये अवधारणा कह रहा था कि टेन ए का मान हमेशा एक से ज़्यादा होता है, वो सॉरी एक से कम होता है, ऐसा हुआ नहीं। देखो मैंने एक मान जो रखा पहला, तो उसमें टेन ए का मान एक से ज़्यादा था, हाँ, दूसरे में क्या है, टेन ए का मान एक से कम है। तो ये असत्य है, टेन ए का मान हमेशा एक से कम होता है, ऐसी कोई अवधारणा नहीं है। ये जो लिखा गया वो गलत है, यहाँ से ये गलत सिद्ध हुआ, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना, कोई डाउट है तो बता देना, बिल्कुल भी आप टेंशन मत लेना एक भी पैसे का, ठीक है। अगला इसका सेकंड पार्ट देखिए, सेकंड पार्ट में क्या बोल रहा है ये करने को समझिए। सेकंड में कह रहा है कि कोण ए के किसी मान के लिए सेक ए बराबर बारह बटा पाँच है, कोण ए के किसी मान के लिए, हम्म ठीक है, देख लेते हैं। दूसरा वाला सत्य है कि असत्य है बाद में लिखेंगे। कह रहा है कोण ए के किसी मान के लिए, इसमें और कुछ नहीं दिया है, आ, क्या दिया है, सेक ए का मान बारह बटा पाँच है, तो ठीक है, हम इसको भी रख के ट्राई कर लेते हैं त्रिभुज में। आ, हम लिखेंगे पहले सेक ए, भाई सेक ए जो है वो कॉस का उल्टा होता है, आपको पता है ना। कॉस का सूत्र क्या होता है, लाल बटा कक्का से आपको पता है कॉस का सूत्र क्या होता है बबुआ, ये लाल बटा कक्का, या एक और समझ लो, ये पंडित बदरी प्रसाद हर हर और भोले, ये भी दोनों मतलब समझ लो, दोनों को बता देता हूँ। यल का मतलब लाल बटा कक्का, का का मतलब कर्ण, इसमें पंडित पी मतलब परपेंडिकुलर, एच मतलब हाइपोटेनियस, पी मतलब बेस, एच मतलब हाइपोटेनियस, यानी हाइपोटेनियस मतलब कर्ण, कर्ण।
तो देखो सबका मतलब वही हुआ, इसमें यल का मतलब लंब है, इसमें पी का मतलब परपेंडिकुलर यानी हिंदी में लंब बोलते हैं, इसमें ए का मतलब आधार है, इसमें बी का मतलब बेस है, बेस मतलब आधार, इसमें यल का मतलब लंब है, इसमें पी का मतलब परपेंडिकुलर यानी लंब है। ये इंग्लिश वर्जन ये है, ये हिंदी वर्जन है बस, समझ गए ना? इसका मतलब यही होता है। तो भाई बाबू हमें क्या निकालना है? हमें सेक निकालना है। सेक कॉस का उल्टा होता है तो कॉस दूसरे पे आता है, पहले साइन फिर कॉस फिर टेन ना। तो ए बटा के यानी कॉस का सूत्र होता है आधार बटे कर्ण। क्या होता है? आधार बटे कर्ण। तो चचा जो इसका होगा ना बाबू वो कर्ण बटे आधार होगा। क्या होगा? कर्ण बटे आधार, समझ रहे हो ना? और इसमें कह रहा है कि सेक ए किसी मान के लिए जो है बारह बटा पाँच है, ये बारह बटा पाँच हमने इसका लिखा, यानी हमें कर्ण बारह दिया है, हम इसको बारह लिख सकते हैं, और आधार क्या दिया? पाँच दिया है। अगर यहाँ पर ए लेंगे तो ये लंब हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है क्या ये किसी मान के लिए ऐसा है या नहीं है, ये बताना है। भाई सीधी सी बात है, ये कर्ण है, ये क्या है? आधार है। तो क्या ये लंब निकल सकता है? हाँ निकल सकता है, कर लो। बारह बारह में एक सौ चौवालीस पचम पच्चीस, एक सौ चौवालीस से पच्चीस घटा लो, एक सौ चौवालीस से पच्चीस घटाओगे ना, करके देखो, इसको करना नहीं, सिर्फ हाँ या नहीं बताना है। तो घटा के देख लो, चौदह में से पाँच गया नौ, हम्म भाई यार हमें लगता है सात आएगा ना, चलो ऐसे घटा लो, हमें लगता है सात आएगा, करके देखो, नौ पाँच चौदह, नौ आएगा, तेरह में से दो गया, इसमें से एक उधार गया था, हाँ तो ये कितना बचा है, तीन, तीन में से दो गया एक, एक सौ उन्नीस। यानी कहने का मतलब ये अंडर रूट एक सौ उन्नीस आएगा। आपको पता हो गया, आप लोग समझ गए होंगे मेरी बातों को कि ये एक त्रिभुज बनना संभव है। बोलो है ना संभव? अगर ये मान कर्ण से बड़ा आ जाता तो हम कहते कि ये संभव नहीं है, क्योंकि किसी भी त्रिभुज की, समकोण त्रिभुज की कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, ठीक है, किसी भी समकोण त्रिभुज की कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है। लेकिन आपको पता है कि इसका जो भी मान आएगा वो बारह से कम ही आएगा। बोलो बारह से कम आएगा ना, तो भाई समकोण त्रिभुज के लिए क्या चाहिए? कर्ण सबसे बड़ी भुजा चाहिए, बाकी आधार लंब कुछ भी हो सकता है। ये उसको पालन कर रहा है, है ना? तो लिखेंगे सत्य। क्या लिखेंगे? ये सत्य है, यानी किसी भी मान, वो किसी एक मान के लिए सेक ए का मान बारह बटा पाँच हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ये सत्य है, ठीक है, समझ में आया? इसका तीसरा पार्ट देखो बाबू, कह रहा है कि कॉस ए कोण ए के कॉसेंट के लिए प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है। बताओ, जो कॉस ए है कह रहा है कॉसेंट के लिए, हम्म, कॉसेंट के लिए प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है। एक्चुअली आपको मैंने नहीं बताया, अभी कोई जरूरत नहीं पड़ी। ये जो साइन कॉस टेन हम लोग बोल रहे हैं, बार बार बक रहे हैं ना, ये पूरा नाम नहीं है, ये इनका शॉर्टकट नाम है। जैसे किसी का नाम है पंडित राम प्रसाद, तो लोग कहते हैं पी आर प्रसाद, हाँ, पी आर प्रसाद अगर बोलें तो पी मतलब पंडित, आर मतलब राम, प्रसाद मतलब प्रसाद। तो पी आर प्रसाद बोले या पंडित राम प्रसाद बोलें? पंडित राम प्रसाद फुल नाम है और पी आर प्रसाद शार्ट नाम है। तो वैसे साइन कॉस टेन जो है ना शॉर्टकट नाम है, ये फुल नाम नहीं है। हम्म देखो कॉस का जो फुल नाम है वो क्या पता है तुम्हें? कॉस ए का फुल नाम है कोसाइन। क्या है? कोसाइन। ओके, और जो कॉसेक का फुल नाम है ना बाबू, कॉसेक, कॉसेक का फुल नाम होता है कॉसेंट। क्या होता है? कॉसेंट होता है, ठीक है। यानी कॉस क्या कॉसेक ए का जो फुल नेम है वो कॉसेंट है। इसमें पूछा क्या था? कह रहा है जो कॉस ए है वो कोण ए के कॉसेंट के लिए प्रयुक्त होता है? नहीं, ये कॉसेक के लिए प्रयुक्त होता है। ये जो इसमें कहा है वो किसके लिए प्रयुक्त होता है? कॉसेक के लिए प्रयुक्त होता है, कॉस के लिए प्रयुक्त नहीं होता है। समझ में आया? यानी कॉसेंट जो है वो कॉसेक के लिए प्रयोग होता है, कॉसेक के लिए, किसके लिए? इसके लिए, इसके लिए प्रयुक्त होता है। लेकिन ये कह रहा है कि इसके लिए प्रयुक्त है, नहीं, इसके लिए तो ये प्रयुक्त होता है ना, कोसाइन होता है ना, ठीक है। तो हम बोलेंगे ये क्या है? असत्य है। क्या है ये? असत्य है, ठीक है, डन। इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं ना? नहीं। चलो देखिए समझते चलिए, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, सब बहुत ही मज़ेदार है, बहुत आसान है। अगर आप एक बार समझ गए ना तो नैया पार है, एक बार समझ गए तो नैया पार है बाबू, नैया पार है। चलो डन, आगे बढ़े, ठीक है। अगला कह रहा है कि कॉट ए, कॉट और ए का गुणनफल है। चौथा, इनका कहने का ये मतलब है कि जो कॉट ए है इसमें इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, इनका ये मतलब है। क्या ये ऐसा है? हम्म? ये तो इंसान की शरीर से इंसान की खोपड़ी अलग करना हो गया। हाँ? कहते हैं कि खोपड़ी एक दूसरा इंसान है और हमारी जो बॉडी वो दूसरा इंसान है, नहीं ना, हम एक है ना। तो वैसे ये भी है, ये असत्य है, ये असत्य है। क्यों पता है? क्योंकि ये क्या होता है, इसमें इनबिल्ड होता है एक प्रकार से, ये कोण का मान होता है, ये इसके बिना अधूरा है भाई। बिना किसी कोण के कॉस ए साइन ए, मतलब कुछ ना कुछ तो इस पे चाहिए ना, समझ रहे हो ना। इसको इसमें से अलग नहीं किया जा सकता, यानी ये गुणे में नहीं होता है। आपने प्राय ऐसे देखा होगा, कॉस तीस अंश का मान ना, ऐसे कॉस नब्बे अंश का मान। तो भाई अगर ये कोणे नहीं रहेगा इस पे तो इसका कोई मान हवा में थोड़ी निकलेगा, यानी वो गलत है। इसको इसमें गुणा के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, यानी वो पूरा पूरा एक का पद है ये, इसको हम दो भाग में नहीं अलग अलग तोड़ सकते हैं, समझ गए ना। तो ये क्या है? असत्य है। इसी तरह से अगला देखो, अगला क्या कहता भाई, कह रहा किसी भी थीटा के लिए साइन थीटा बराबर तीन बटा चार। चलो ये भी करवा देता हूँ, समझते चलो भाई। अगला फाइव नंबर, ये भी क्या है? असत्य है।
ये असत्य है। क्यों असत्य है बताता हूं। देखो ये असत्य इसलिए है, कह रहा है कि किसी भी थीटा के लिए साइन थीटा चार बटा तीन हो सकता है क्या, जरा समझना भाई। अगर साइन थीटा बराबर तीन बटा चार करेंगे बाबू, हमें पता है कि इसका सूत्र होता है लंब बटा कर्ण। बोलो होता है ना, साइन थीटा का सूत्र क्या होता है, लंब बटा कर्ण। वो तो तुम्हें दिख रहा है ना, दिख रहा है ना, यानी लंब तीन है, कर्ण क्या है, चार है। तीन बटा चार नहीं, सॉरी चार बटा तीन दिया आपकी किताब में, <coughs> चार बटा तीन दिया है, देख लो किताब में दिया ना। क्वेश्चन दिखाओ भाई, स्क्रीन पे क्वेश्चन देखो, चार बटा तीन ना। कह रहा है किसी भी थीटा के लिए साइन थीटा इतना हो सकता है? नहीं, कभी नहीं हो सकता है। क्यों? आप कहोगे ऐसा क्यों बोल रहे हो? क्योंकि इसमें लंब चार दिया है, कर्ण तीन दिया है, सीधा सीधा अत्याचार है। किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है। नीचे लिखो असत्य है। क्यों असत्य है, इसके आगे कारण लिख लो, क्योंकि किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, लेकिन साइन थीटा बराबर चार बटा तीन में लंब कर्ण से बड़ा है, कर्ण लंब से छोटा हो रहा है, इसलिए ये संभव नहीं है। आया समझ में? तो इस तरह से बच्चों आपका एक्सरसाइज 8.1 खत्म हो गया। ठीक है, आपका एक्सरसाइज 8.1 एंड हो गया। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करिए, निसंकोच बताइए, पूछिए, हम बताएंगे। ठीक है, जल्दी से फटाफट कमेंट करते जाइए, हम आपके हर एक डाउट का जवाब देंगे। ज्यादा से ज्यादा कमेंट करिए। और हाँ, इस क्लास को अपने प्यारे दोस्तों में जरूर शेयर करना यार, शेयर जरूर करना बाबू, बहुत मेहनत लगती क्लास को चलाने में। ठीक है, आप लोग उसको समझिए और क्लास को दोस्तों में साथियों में शेयर खूब करिए दबा के, और नोट्स बनाइए, जितना पढ़िए आपका कोर्स परीक्षा के पहले बड़े प्यार से खत्म हो जाएगा। जितना पढ़ा रहे उतना तुम तैयार करके चलो बस। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए आप सभी को, थैंक यू दिल से। क्लास को शेयर करके जाना और PVRstudy इलाहाबाद चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब करिए और PVRstudy को फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे फॉलो जरूर करें, जिससे कि हमारी क्लास के बारे में प्रत्येक अपडेट आपको मिल सके कि कौन सी क्लास चल रही, नहीं चल रही, कब चलेगी, नया बैच कब शुरू हो रहा है, फ्री वाली क्लास कब से चल रही है, पेड वाली क्लास कब से फ्री कर रहे हैं, सब मालूम चलेगा। फॉलो करें।